अभनपुर के ग्राम पंचायत हसदा नंबर 2 के एक युवक द्वारा ग्राम सरपंच के विरुद्ध कार्यवाही नहीं किए जाने की स्थिति में आत्महत्या करने की चेतावनी दी। पीड़ित भोलेश साहू द्वारा ग्राम में मनरेगा के तहत होने वाले कार्यों में मेट का कार्य करता है। ग्राम में 8 मई से मनरेगा के तहत टोकरो बाट पानी टंकी के पास तालाब गहरीकरण कार्य करवाया जा रहा है, जिसमें ग्राम के अधिकांश पंच और सरपंच शशिप्रकाश साहू अपने समर्थकों का नाम मास्टर रोल में दर्ज करने के लिए सचिव सूरसेन साहू और सरपंच शशिप्रकाश साहू के समर्थक काम नहीं करते। इसके बाद भी सरपंच शशिप्रकाश साहू और सचिव सुरसेन साहू द्वारा मुझसे जबरदस्ती कार्य के मास्टर रोल में उनका नाम दर्ज कर मजदूरी बनाने का दबाव बनाया जा रहा था। मेरे द्वारा विरोध करने पर सचिव और सरपंच ने मेरे साथ कार्यस्थल पर गाली गलौज करते हुए मारपीट की। बीच बचाव करने आई मेरी मां के साथ भी दोनों ने मारपीट की। इस मामले की शिकायत अभनपुर थाना में करते हुए सरपंच शशिप्रकाश साहू के विरुद्ध कार्यवाही की मांग की, लेकिन कार्यवाही न करते हुए न्यायालय जाने की सलाह दे दी गई। इसके अलावा पीड़ित युवक ने कलेक्टर रायपुर सहित शासन प्रशासन के तमाम संबंधित अधिकारियों को लिखित शिकायत भी दी, लेकिन कार्रवाई नहीं हुई। पीड़ित भोलेश साहू का कहना है कि कार्रवाई नहीं होने पर वह आत्महत्या करने मजबूर हो जाएगा, जिसकी पूरी जिम्मेदारी सरपंच शशि प्रकाश साहू और सचिव सुरसेन सहित आवेदित सभी अधिकारियों की होगी।
जी, मैं भोलेश कुमार साहू सर, हसदा नंबर 2, जनपद पंचायत अभनपुर, जिला रायपुर, छत्तीसगढ़ का निवासी हूँ। रोजगार गारंटी योजना अंतर्गत हसदा में 8/5/2020 से मनरेगा का काम चल रहा है। उसमें मैं मेट का काम करता हूँ। उनके पूर्व भी काम चला है। इसमें पंचों का बिना कार्य किए मास्टर में हाजिरी चल रहा है पंचायत सचिव के द्वारा और पंचायत के सरपंच शशि प्रकाश के द्वारा। इनका मैं विरोध किया, फर्जी मास्टर नहीं बनाऊंगा और मैं शासन के समर्थन में काम करूंगा करके, तो आक्रोशित होकर के मेरे का मारपीट किया है। मेरा मोबाइल को भी छीन लिया गया है, मेरी डायरी को भी छीन ली गई है। मैंने थाना प्रभारी से निवेदन किया है, मेरे को 155 फाइना काट के दी है और कोई सुनवाई भी नहीं की है। मैं पूरे शासन को इस बात की ओर अवगत करा रहा हूँ और मेरे निवेदन में अगर कार्रवाई नहीं होती तो मेरे को शासन के और सत्य के पक्ष में बलिदान होना पड़ेगा, आत्महत्या कर लूंगा मैं। और इसके शासन पूरे जिम्मेदार हो गए, पूरे प्रशासन जिम्मेदार हो गए और संबंधित उपरोक्त आदमी शशि प्रकाश साहू और पंचायत सचिव उग्रसेन साहू जिम्मेदार होंगे। मैं शासन से उचित कार्रवाई की मांग करता हूं सर। मेरे मम्मी और मुझे मारपीट की है गोदी स्पॉट में। मेरे पास मेरा भोलेश कुमार साहू नाम है सर और मेरे पास वीडियो रिकॉर्ड।
उधर सरपंच शशि प्रकाश साहू ने खुद को निर्दोष बताते हुए भोलेश साहू को ही दोषी बताया है। सरपंच का कहना है कि भोलेश द्वारा काम करने के बाद भी पंचायत प्रतिनिधियों और कुछ अन्य ग्रामवासियों का नाम दर्ज नहीं किया जा रहा था, जिसकी जानकारी मिलने पर मैंने कार्यस्थल पर उसे तलब किया तो वह अभद्रता करते हुए अपनी मर्जी से काम करने की बात कही और मेट पर्ची को नियम विरुद्ध अपने घर ले गया। मैंने इसकी शिकायत एसडीएम और जनपद सीओ से की।
ये जो आरोप लगाया है बिल्कुल निराधार और मिथ्या है आरोप ये। बल्कि मेरे जो पंचे लोग काम करने जा गए थे, अपने जो काम गोदी खोद रहे थे, रास्ता बना रहे थे, सारे काम कर रहे थे मेरे पंच लोग, खासकर महिला पंच लोग, उनको इन्होंने जाके धमकी दी है कि तुम लोग काम करने वाले कौन होते हैं, पंचों को काम करने का आदेश नहीं है करके। फिर उन लोग मेरे फ़ोन करके बुलाए तो मैं गया तो वहाँ देखा कि पंच लोग सब काम कर रहे हैं। उसके बाद उनको जाके धमकी दे रहे कि मैं काम बंद करा दूंगा, तुम लोग काम करने वाले कौन हैं। मजदूरों को जाके धमकी दे रहे हैं तुम लोग काम करने वाले कौन हो करके, मैं काम बंद करा दूंगा। सरपंच कौन होता है, हैं? सरपंच का किस हिसाब से बोले पंचों को काम करने के लिए करके, ऐसे करके उसके दुर्व्यवहार किया गया उन लोगों के द्वारा। उन पंचों के ऊपर, महिलाओं पंचों के ऊपर खासकर दुर्व्यवहार किया गया। इसकी शिकायत मैंने एसडीएम कार्यालय में किया है, मनरेगा ऑफिस में सीओ मैडम के पास, जिला पंचायत जनपद पंचायत सीओ मैडम के पास किया है और थाना में इसका शिकायत किया है। मैं पूरे 400 मजदूर को पूरे गवाही हैं कि मैंने क्या किया क्या नहीं किया करके, सबको मालूम है। मैं वहाँ गया, उसको मेट पंजी मांगने पे उसने मेट पंजी नहीं दिया और मेट पंजी को लेकर घर चले गया। उसके बाद दूसरे रोज़ भी पूरे मजदूरों को वहाँ हाजिरी भी नहीं भरा हुआ है। कुछ मजदूरों को ऐसे जो घर में जा जाके हाजिरी भरे हैं, मतलब ऐसे गलती किया है उसने।
इस विवाद में अब शासन प्रशासन को सच्चाई का पता लगाना होगा ताकि दोषी पर कार्रवाई की जा सके। DNX TV के लिए अभनपुर से विश्वेश्वर हिरवानी की रिपोर्ट।